इसको किस तरह लिखा जाता है अच्छा अच्छा आप देखिए पाओ का पता चल गया आथ को तो अब ये भी पता चल गया मतलब मैं सवा चार लिखना चाहता हूँ सवा पांच, सवा शे, सवा साथ तो किस तरह लिखूंगा ये सवा साथ मसल मैं लिखना चाहता हूं तो सवा साथ का मतलब क्या है साथ पूरे और उसके साथ एक पौब तो उसके साथ के साथ एक बटा चार लिख देंगे कैसे पढ़ेंगे साथ सही एक बटा चार यानि कि ये सवा साथ है इसी तरह मैं सवाथ लिखना चाहता हूं तो सवाथ का मतलब है आठ पूरे और उसके साथ एक बटा चार तो कैसे पढ़ेंगे आठ सही एक बटा चार इसी तरह कोई भी आद़ लिख सकते हैं मैं लिखना चाहता हूँ साड़े तीन का क्या माना तीन पूरे और उसके साथ एक बटा दो तो इसको कैसे पढ़ेंगे तीन सही एक बटा दो पढ़ेंगे बई और इसी तरह मसल मैं सारे साथ लिखना चाहता हूँ कैसे लिखूंगा साथ सही एक बटा दो और पोने को किसा लिखते हैं तीन बटा चार तो इसको मसल मैं लिखना चाहता हूँ पोने चार कैसे पोने चार का क्या माना तीन पूरे और उसके साथ तीन बटा चार तीन सही तीन बटा चार पढ़ेंगे इसको भई ये पौने चार है इसी तरह मैं पौने छे लिखना चाहता हूँ भई पौने शे का क्या माना पॉरे और उसके साथ टीन बटा चार जी तो ये पांच सही तीन बटा चार लिखा ये है पौने छे वई तरीका समझ में आ गया तो तीन सही एक बटा दो ये क्या है ये है साड़े तीन भई अब इसको मैं सिर्फ बटा की सूरत में लिखना चाहता हूँ ये सही आदत को इसके साथ से खतम करना चाहता हूँ तो फिर देखी ये लिखा मैंने तीन सही एक बटा दो इसको मैं सिर्फ बटा की सूरत में लिखना चाहता हूँ तो उसका तरीका यह वै कल एक तरीका तो बताया था कि सिर्फ बटा की सूरत उपर वाला आदद बड़ा हो और नीचे वाला छोटा हो तो नीचे वाले आदद से उपर वाले को तक्सीम करते है और जो बाती बर्च जाए उसको उपर लिखते हैं और जिस से तक्सीम किया था उसको उसी तरह नीचे लिख देते हैं और जो उपर हासिले पिस्मत आया था उसको लकीर के साथ लिख देते हैं सूरत याद आगे जहन में भई तो वो तो सूरत थी कि बटा को हम सही की सूरत में ले गए अब इसका आक्स करना है सही को किस की तरफ लेकर जाना है बटा की तरफ तो मतलएं ये हमारे पास एक आदद है तीन सही एक बटा दो अब हमने इसके साथ ही जो सही है इसको खतन करना है सिर्फ बटा की सुरत में लिखना है तो उसका तरीका ये है कि ये जो तीन है ये तीन सही ये तीन जो है इसको नीचे वाले आदद के साथ जरब दे देंगे और उपर वाले को फिर उस जवाब में जमा करके उपर लिख देंगे तो तीन को नीचे वाले आदब दो से जरब दी कितना आया शे और शे में फिर उपर वाला एक जमा किया कितना हो गया साथ तो उपर आगे बराबर का निशान डाल का उपर साथ लिख देंगे और नीचे जो था उसको उसी तरह नीचे लिख देंगे नीचे दो था, वो लिख दिया, तो साथ बटा दो, तो साथ बटा दो और तीन सही एक बटा दो, ये आपस में दोनों बरादर हैं, भई। वो भी साड़े तीन है, और ये भी साड़े तीन, दूसरी मिसाल कर लें, सवा साथ था हमारे पास साथ सही एक बटा चार इसको अब हमने सिर्फ बटा की सूरत में लिखना है तो क्या तरीका है साथ जो है जो सही है उसको जरब देनेंगे नीचे वले आदब से साथ को चार से जरब दी कितना जवाब आया साथ चौके अठाइस और अठाइस में फिर हमने क्या किया उपर वले आदब एक को जमा किया ये कितना बन गया 29 भई तो आगे बराबर का निशान डाल कर उपर उसी तरह 29 लिख देंगे उपर 29 आजाएगा और नीचे उसी तरह जो नीचे आदब था वो आजाएगा 4 भई तो 29 भटा 4 का क्या माना है ये सबाद साथ है भई तो ये साथ सही एक बटा 4 और 29 भटा 4 ये दोनों एक ही चीज़ है सिर्फ शकल मुक्तलिक है सूरत समझ में आगए एक और मसलन मिसाल कर ले ये मेरे पास एक आदब है 5 सही 3 भटा 4 5 सही 3 भटा 4 ये के दरवसल कितना है 5 सही 3 भटा 4 को हमने भटा की सूरत में लिखना है तो जो सही आदब है यानि 5 उसको नीचे वाले से जरब दे दी 5 चौके 20 और उपर वाले आदब 3 को उसमें जमा किया कितना आगया 20 तो आगे बराबर का निशान डालकर उपर 23 लिख लेंगे और जो नीचे था यानि 4 उसको उसी तरह नीचे लिख देंगे तो 23 भटा 4 आया भई तो ये 23 भटा 4 और 5 सही 3 भटा 4 ये दोनों आपस में बराबर है एक ही चीज है सूरत समझ में आगई भई एक और मिसाल कर लें मसला 2 सही 3 भटा 4 जी इसको हमने सिर्फ भटा के सूरत में लिखना है तो 2 को किसे जरब दे देंगे नीचे वाले अदब 4 से 2 चौके 8 और उपर वाले अदब को जमा किया 11 तो उपस बराबर का निशान डालकर उपर 11 लिख लेंगे और नीचे क्या लिखेंगे नीचे चार को उसी तरह लिखेंगे 11 भटा 4 तो 11 भटा 4 ये बराबर है कितने के 2 सही 3 भटा 4 के ये दोनों एक सी चीज़ हैं ये बराबर हैं सूरतें सिर्फ अलग अलग है ये बात सब को अच्छी तरह समझ में आ गई एक और मिसाल कर ले 4 सही 5 भटा 7 4 सही 5 भटा 7 इसको भटा की सूरत में सिर्फ लिखना है तो सही आदद क्या है 4 उसको नीचे वाले आदद 7 के साथ जरब दी कितना है 7 चौके 28 28 में उपर वाल आदद यानि 5 जमा किया कितना बन गया 33 तो 33 उपर लिखा और नीचे क्या था 7 7 को उसी तरह नीचे लिख दिया तो ये 33 भटा 7 और 4 सही 5 भटा 7 ये दोनों आपस में बराबर हैं एक ही चीज़ है दोनों भई यहां तक बास समझ में आ गई गई अच्छा ये तरीका तो आग या आपको सही को बटा में कैसे लेकर जाते हैं और बटा को सही में कैसे लेकर आते हैं सही को बटा में ले जाना हो तो क्या करते हैं सही को बटा में लेकर जाना है सही को फिर नीचे वले आज़त से अभी जैसे आपने किया नीचे वले आज़त से जरब देते हैं उसको सही में लेकर जाना है तो उसका क्या तरीका नीचे वले आदद से उपर वले आदद को सम्झीम करते है तो फिर उसके बाद जो नीचे था उसको नीचे ही लिखते है जो बागी बढ़ जाए उसको उपर लिखते है और जो हासिल ये किसमत हो उसको साथ मिलाकर लिख देते हैं भई अब मसलन देखिए भई हमारे पास ये आदद है 235 बटा 125 235 उपर है और 125 नीचे है याद रखिए जब भी बटा की सूरत में आदद हो आए आपके पास तो उसको छोटे से छोटा बनाने की कोशिश की जाती है अगर किसी एक आदद से दोनों हिंसे तक्सीम हो रहे हों पूरे पूरे तक्सीम कर देंगे ताके छोटे आदद बन जाएं तो लहाज़ा उपर हमारे पास क्या है दो सौ पैंटी नीचे क्या है एक सौ पच्सीश तो ये दोनों पांच के देंगे तक्सीम हो जाते हैं बई क्योंके आखिर में एकाई क्या रही है दोनों के किसी आदद के आखिर में जो एकाई है जितना बड़ा भी आदध हो चाहे हजार में हो चाहे लाख में हो चाहे फरोड में हो उसकी जो एकाई है यानि जो दाएं तरफ आखरी आदध है वो पांच हो या सिफर हो पांच हो या तो पांच से पुरा पुरा तक्सीम हो जाता है अगर आफिर में पांच आया तो भी तक्सीम हो जाएगा सिफर हो तो सिफर को फिर दफ समझा करें कितना समझ लें दफ तो भई पांच पांच से तक्सीम होता है या नहीं होता और दफ भी पांच से तक्सीम पूरा पूरा हो जाता है तो जितना बड़ा भी आदध आपके पास हो उसकी एकाई यानि आखरी हिंसा जो दाएं तरफ है वो पांच हो या सिफर हो सिफर हो तो उसको कितना शुमार करना है उसको आपने यह समझना है गोया कि ये दस है तो वो पांच से तफ्सीम हो जाएंगे मसला मेरे पास एक आदध है तीन करोड तकना जाएंगे चोटाई आदध ले ले मसला तीस हजार पांच सो पचस्तर तीस हजार पांच सो पचस्तर या आदध है भई आप बताईए भई ये पांच से तक्सीम हो जाएगा या नहीं होगा ये पूरा 5 तत्षीन हो जाएगा क्योंकि आरफिर में इकाई क्या है 5 है वही एक और अधर लेने में में पार अधर है 30706 3730 आप बताईए ये 5 तत्षीन होगा ये नहीं होगा कैसे पता चला आदब को आरफिक में जो इकाई है वो सिफर है और सिफर को कितना शमार करना है 10 और 10 तो 5 से तफसीम हो जाता है मालों हो ये 5 पूरा पूरा तफसीम हो जाएगा दूसी बात इसमें ये याद रखिए जुफ्त और ताफ जुफ्त और ताफ जानते हैं या नी जानते जो दो पर तख्सीम हो जाए वो जुफ्ट है और जो दो पर तख्सीम नहो वो ताफ है कोई आद़ कितना ही बड़ा क्यों नहो आप उसकी एकाई को देखकर फोरण बतला सकते हैं कि ये जुफ्ट है या ताफ है अगर एकाई जो है वो एक हुई या तीन हुई या पांच या साथ या नौ तो इसका मतलब है या अधत ताफ है और अगर इकाई जो है वो दो हुई या चार हुई या शे या आट या सिफर सिफर को कितना शुमार करना है? दस तो ये दो, चार, शे, आच, दस गोया के आखिर में आ रहा है और ये तो दो से तख्सीम हो जाते है मालू हूँ ये अदद क्या है जुफ है अब आप मुझे बताएए पहला हमने अदद लिखा था 3575 ये ताख है ये जुफ है ताख है कैसे पता चला आपको लिकाई ये जो पांच है, ये ताख है तो मालू हो ये पूरा अदध ताख है और नीचे वाला अदध है 30,730 वई, ये ताख है ये जुखत है, जुखत है किसके जिये पता चला इकाई के जरीए जो शुरू में दाएं तरफ सिफर आया और सिफर को कितना शुमार करना है 10 और 10 तो 2 से तक्सीम हो जाता है मालू हुआ ये अदर जुख्त है वई तरीका समझ में आ गया अच्छा अब आईए हमने वो हिंसा लिखा वई 235 बटा 125 तो 235 में इकाई पांच है 125 में भी इकाई पांच है मालू हुआ ये दोनों पांच से तक्सीम हो जाएंगे अब 125 पांच का पहाड़ा कहां तक पढ़ें कि 125 आएगा भई जर्बें देकर आपको देख जिने पहाड़े नहीं आते वो जर्बें देकर देख लें वरना तो खुदी पदा चल जाता है पांच का पहाड़ा 25 तक पढ़ें तो कितना आएगा 125 तो लहादा 125 को काड़ दिया और कहा तक पहाड़ा पढ़ा था 25 तक तक पच्चीस इसके साथ चोटा सा लिख लेंगे तापि याद रहे अच्छा 235 भई जे उसे आप तक्सीम करके देख लें पांच 235 अंदर रखें पांच बाहर रखें आप तक्सीम का अमल करें आपको उसी वक्त पता चल जाएगा भई जे 47 जे तो 235 को काट कर उसके साथ 47 छोटा सा लिख लें भई तो उपर क्या है 47 नीचे क्या है अब 25 तो इसके साथ आप बराबर का निशान डालिए और उपर लिख लीजिए 47 और नीचे लिख लीजिए 25 तो मालूम हुआ 47 बटा 25 हो या 235 बटा 125 हो ये दोनों आपस में बराबर हैं ये दरम्यान में अलामत बराबर की हमने डाले ये क्या बतला रही है ये दोनों आपस में बिल्कुल बराबर है सूरतें बेशच बेशच अलग अलग हो लेकि इसके हल से जो जवाब आएगा ये ही जवाब आएगा अच्छा अब क्या आया 47 बटा 25 ऊपर वाला आदथ नीटे वले आदथ से बड़ा है या चोटा है ऊपर वाला आदथ बड़ा है लेहादा इसको अब हम सही की सूरत में भी लिख सकते हैं अब सही की सूरत में लिखेंगे किस तरह 47 को जरत 25 से पहले तक्सीम करके देखें 47 आपने अंदर रखा और 25 से तक्सीम किया भई 47 में से सिर्फ पहला आज़त पकड़ा 4 लेकिन वो तो 25 से छोटा है दूसरा भी साथ मिला लिया तो अब 25 सा पहाड़ा पढ़े 25 हिकम 25 पच्सीम दूनी पचार तो वो पचार 47 से बाद बढ़ जाती है इसलिए एक तक ही रखें तो 25 हिकम 25 एक उपर लिखा 47 के नीचे क्या लिख लिए 25 लिख लिए 47 में से 25 निकालें कितना बाकी बढ़ जाता है 22 बाकी बच जाएगा बई जी अब सही की सुरत में हम लिखना चाते हैं तो बढ़ उस 47 बटा 25 के साथ जो उपर लिखा था उसके साथ बढ़ बराबर का निशान डालें नीचे क्या था 25 नीचे वाले को उसी तरह नीचे लिख देंगे बाकी क्या बचा 22 बाकी बचा था उसको उपर लिख देंगे और हासिल है चिसमत कितना था एक एक उसके साथ 22 बच तरह लिख देंगे तो एक सही 22 बटा 25 वई ये आया था सही की सुरत में तो देखो 47 बटा 25 और एक सही 22 बटा 25 ये दोनों आपस में बराबर है तरीका आगया सब को मैंने बताया बटा की सुरत में जो भी आज़त हो उनको मुक्तसर करने की कोशिश की जाएगी एक ही आज़त से उपर नीचे बले दोनों आज़त काट रहे हो जहां तब कटते चले जाएगे उनको काटेंगे बई मसलना हमारे पास ये आज़त है वैetr 100—7—0— बटा 2500—25—0— तो 10—700—25—0— फिया हमारे पास है उपर क्या है? 10—7—0— नीचे क्या है? दो 5—0— अभ याद रख्किए है अभी मैंने आपको बताया बटा की सूरत में जब आज़र हो तो उनको क्या किया जाएगा छोटा करने की कोशिश करेंगे कि मुختसर हो जाएगे हिंसे मुख्तसर हो जाएगे छोटे हिंसे बन जाएगे उब जब भी देखे तो देखिए और इसमें क्या किया जाता है उपर वाले आदत को नीचे वाले आदत से बटा का का मतलब होता है उपर वाले आदत को नीचे वाले आदत से तफ्सीन करना है यह माना होता है इसका तो जब आप मुटसर करने लगें अब आप देखें भई नीचे वाले हिंसे के भी एकाईयों की तरफ सिफर सिफर है उपर वाले में भी एकाईयों की तरफ क्या है सिफर एकाई भी सिफर दहाई भी सिफर उपर भी और नीचे भी तो लहादा आफसान तरीका अप कुछ सोचने की भी जरूरत नहीं कुछ करने की भी बी नहीं फिरस असान टरीका है कि आफिर में जब दोनों के आफिर में सफर सफर एक जैसे आ रहे हो तो बराबर सफर दोनों तरब से काड़ दें बसला उपर भी आफिर में नीचे भी आफिर ने तो उपर के भी दो सिफर काट दें नीचे के भी दो सिफर काट दें और आगे बराबर का निशान लिखें बई तो दोनों सिफर नीचे वले दो सिफरों से कट गए क्या है आगे 107 बटा 25 आ गया 107 बटा 25 सूर्ष समझ में आ गई यानि जितने सिफर एक तरफ से काटने है उतनी दूसी तरफ से काटने है यह निए कि नीचे अगर 3 हो तो आप नीचे 3 काट दें उपर 2 काटें नहीं नहीं बराबर रखना है उपर 2 सिफर काटें तो नीचे भी किसने सिफर काट दें 2 सिफर यह किस वकर जब आँखरी दाए तरफ हो भई इकाई दाहाई वाली जानिप पर भई तो यह 107 बटा 25 और वो जो पिछला आदर था 10700 बटा 25 तो यह दोनों आपस में बराबर हैं भई दोनों का एक ही मानए दोनों का एक ही जवाब आएगा भई अच्छा आप देखिए भई 107 बटा 25 हमारे पास आया तो उपर वाला आदर बड़ा है नीचे वाले से या चोटा है बड़ा है तो इसको अब सही की सूरत में भी लिख सकते हैं हम भई तो उसको जड़ा तक्सीम करें 107 को 25 से तक्सीम करें 107 में से पहला आदर पकड़ा वो भी 25 से चोटा उसके साथ सिफर मिलाया 10 बन गया ये भी 25 से चोटा फिर 7 को मिलाया था तो 107 हुआ अब 25 का पहाड़ा पढ़ें कि 107 आ जाए या इससे कम रहें भई 25 चोटे 100 और 25 पंजे 125 वो बात उपर चली जाती है लहादा 4 तक ही रखें उपर 4 लिखें 25 चोटे कितना आया था 107 के नीचे 100 लिखा 107 में से 100 निकाला कितना रहा गया 7 नीचे 20 बच गया वई नीचे जो था उसको उसी तरह लिखें नीचे क्या था 25 तो यहाँ भी नीचे 25 लिखा बाती क्या बचा 7 उसकार को उपर लिख लेंगे और हासिल अचिसमत क्या था 4 वो 4 इसके साथ बाइं तरफ लिख देंगे तो 4 सही 7 बटा 25 सही यह सही की सूरत में जवाब आ गया तरीका समझ में आ गया वई एक और मिसाल कर लें हमारे पास मसला नादर है 3500000 यानि 35000 बटा 3600 उपर है हमारे पास 3500000 यानि 35000 नीचे है 3600 यानि 3600 तो 35000 बटा 3600 अब हमने इसको मुक्तसर करना है बटा की सूरत में फॉर्ण क्या करेंगे आखिर में दोनों के हिकाईया और दहाईया सिफर आ रही है वहां से सिफर उस बगयर सोचने के भी नहीं ज़रब बराबर सिफर काट देंगे जितने एक तरफ से काटें उतने ही इस वकत उपर वाले के साथ तीन सिफर है और नीचे वाले के साथ दो सिफर तो नीचे वाले के समें कम है तो वो दो सिफर काट दिये उपर भी कितने सिफर काट देंगे यानि एकाई और दाहाई के जो सिफर है उनको काड़ देंगे तो यह आगे बराबर की सूरत में लिखेंगे उपर क्या रह गया? तीन सो पचाफ और नीचे क्या रह गया? शच्छीश रह गया अब इसको हमने और मुटसर करना है फौरण सही की तरफ नहीं जाना सही की तरफ सब जाते हैं जब और किसी आज़त से दोनों तक्सीम नहों गई तो अभी भी देखें नीचे वाला आज़त क्या है? शच्छीश ये दो से तक्सीम हो गया या नहीं होगा? उपर है तीन सो पचाफ ये भी दो से तक्सीम हो जाएगा तो लेहादा दो से दोनों को तक्सीम करेंगे बई दो का पहाड़ा कहा तक पढ़ें के च्छीश आ जाए अच्छीश तक बई तो च्छीश को काट कर उसके साथ अच्छीश लिख देंगे उपर है तीन सो पचाफ जो का पहाड़ा कहा तक पढ़ें के तीन सो पचाफ आए तक्सीम करके आप देख लें एक सो हाँ तीन सो पचाफ को दो से तक्सीम करें आप देखें एक सो पचाफ आएगा भई तो तीन सो पचाफ को काट कर उसके साथ छोटा सा एक सो पचस्तर लिख दिया जी तो आगे बराबर का निशान डाला उपर क्या रह गया एक सो पचस्तर नीचे क्या रह गया अठारा तो एक सो पचस्तर बटा अठारा आया अब देखें भई ये दोनों आगे तक्सीम होते हैं किसी आदर से या नीचे तो है अठारा ये दो से तक्सीम हो जाएगा लेकिन उपर एक सो पचस्तर है वो ताख है वो दो से तक्सीम नहीं होगा क्योंकि आसल में पांच आ रहा है और ये बतला रहा है ये ताख है अच्छा तीन से तक्सीम करके देखें अठारा तीन से तक्सीम होगा तीन च्छिके अठारा एक सो पचस्तर को जरा तीन से तक्सीम करके देखें फोरण भई जल्दी जल्दी जे नहीं होगा अच्छा और किसी आदर से भई अठारा छे से भी तक्सीम हो जाता है छे सी है अठारा उपर वाला छे से तक्सीम करें भई नहीं होगा अच्छा अठारा नौ से भी तक्सीम हो जाता है नौ दुनी अठारा उपर वाले को नौ से जरा तक्सीम करें वो उपर वाला नौ से भी तक्सीम नहीं मालुम हुआ आगे कोई ऐसा आदद नहीं जिसे ये दोनों तख्सीम हो जाएं तो अब लहाद सही की तरफ से ले जाएंगे 175 को उसी तरह अंदर रखें और 18 को उसको तख्सीम करें 175 को 18 से तख्सीम करें 18 को कितने से जरब दें कि 175 या इसके फ़र 9 से जरब दें ये तो 9 से जरब दी 9 उपर लिखा और कितना आया जवाब 162 आया बई 18 को 9 से जरब दी तो 162 आया 175 के नीचे 162 लिखा 175 में से 162 निकालें कितना रह गया 13 रह गया बई जी तो उपर जो 175 बटा 18 था उसके साथ बराबर का निशान डालें जो नीचे था उसको उसी तरह लिखें नीचे 18 लिखा बागी क्या बचिया था 13 13 को उपर लिख दिया और हासिरे चिश्मत क्या था 9 9 को उसके साथ 22 तरफ लिखा तो 9 सही 13 बटा 18 ये सही की सूरत में आदद आपके पास आगया भई जी तरीका साथ को समझ में आगया एक मिसाल और कर लेते हैं एक और मिसाल भई हमारे पास ये आदद हिंसा है भई 625 बटा 125 भई 625 उपर है और 125 नीचे है हाँ इनको हमने मुक्तसर कर रहा है भई किसी आदद से दोनों तक्सीम हो जाएंगे हाँ पास दोनों के आदद में एकाई पास है इससे पता चला दोनों पास से तक्सीम हो जाएंगे जी पास सा पहाड़ा कहा तक पढ़ें कि 125 आए 125 तब तो 125 को काटा और उसके साथ छोटा सा 25 लिख लिए अच्छा पास सा पहाड़ा कहा तक पढ़ें कि 625 आदे तो तक नहीं करके देख लें 125 वैश 125 को काट कर उसके साथ क्या लिख लिए 125 लिख लिए जी अब आगे इसके बराबर का निशान डाला और उपर क्या रहे गया था 125 नीचे क्या आया 125 पटा पच्चीस आगया ये दोनों बराबर है 125 पटा पच्चीस और 625 पटा ए 125 अच्छा अब किसी एक अदर से दोनों तक्सीम हो जाएंगे हाँ अब फिर 5 लिख तक्सीम होंगे 25 पच्चीस तक तो उपर वाले को भी काट कर उसके साथ 25 छोटा सा लिख दिया अब आगे बराबर का निशान डाला उपर क्या रहे गया पच्चीस नीचे क्या रहे गया पांच वई तो पच्चीस बटा पांच आगे किसी एक से दोनों तक्सीम होंगे पांच पच्चीस तक पढ़ए उसके साथ चोटा सा पांच लिख दिया आगे बराबर का निशान डाला आगे आप उपर क्या रही गया पांच और नीचे एक तो पांच बटा एक आया और एक जब नीचे आए उसको तो लिखते नहीं है तो लहाजा आगे फिर बराबर का निशान डाल कर सिरफ क्या लिख देंगे पांच लिख देंगे ये पांच जवाब है बई ये सब आपस में बराबर है 625 बटा 125 और 125 बटा 25 और 25 बटा 5 और 5 बटा 1 और 5 ये सब एक ही चीजें है सूरते मुख्तलिफ है बई दर्मियान में ये बराबर के अलामत सब क्या रही है ये ही बसलाती जा रही है कि ये सब क्या है आपस में बराबर है बई चलिए बस बई